Welcome back friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने चैनल hindi gk tricks पर। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सोनार के बारे में। सोनार क्या होता है, और ये हमारा फिजिक्स का सेकंड लास्ट वीडियो होने वाला है। लास्ट वीडियो जो मानव कण वाला आएगा आ, वो आपको मिल जाएगा, है ना, बहुत जल्द, आज ही मिल सकता है या फिर कल मॉर्निंग में आपको वो मिल जाएगा। तो सोनार के बारे में हम जानेंगे, इससे कैसे क्वेश्चन बन सकते हैं, और ये वीडियो नंबर उनतीस होने वाला, सॉरी उनतालीस होने वाला है। इससे पहले के अड़तीस वीडियो अगर आपने नहीं देखे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, क्लिक करके देख सकते हैं। तो बात करते हैं सोनार के पूर्ण रूप की। ये पूछे जाने के चांस काफ़ी ज़्यादा हैं। ये होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग होता है। सोनार की मदद से दूर स्थित वस्तु की स्थिति, दिशा और दूरी की जानकारी ध्वनि के माध्यम से प्राप्त की जाती है। यानी कहाँ है, कितनी दूर है, ये सारी की सारी जानकारी मिल जाती है। समुद्र की गहराई, या आप कह सकते हैं जो डूबे हुए जहाज वगैरह होते हैं उनका पता लगाने में, बड़ी बड़ी चट्टानों का समुद्र में पता लगाने के लिए सोनार का ही प्रयोग किया जाता है। सोनार दो प्रकार के होते हैं, एक सक्रिय और एक निष्क्रिय। ये दो प्रकार के होते हैं सोनार के प्रयोग, यानी दो प्रकार के सोनार होते हैं, यानी सक्रिय और निष्क्रिय। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope video आपको पसंद आई हो, लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।